के लिए। प्रथम तीस क्वेश्चन जो हैं किसी भी पेपर में प्रथम तीस क्वेश्चन जो हैं वो लैंग्वेज क्वालिफाइंग के हैं।
आवाज़ उठाइए। तो इस चीज़ पे विशेष ध्यान दिया जाए और भाषा की वरीयता हमेशा रखें, उसके बाद पेपर कराए, साफ़, निष्पक्ष और बिहार राज्य के हर एक स्कूल में अच्छे शिक्षक को बैठाएँ ताकि वो अच्छी शिक्षा दे, चाहे वो हिंदी हो, विज्ञान हो, गणित हो, आर्ट हो, कला हो या फिर वो फ़िज़िकल एजुकेशन टीचर हो, ताकि वो एक ओलंपियाड लेवल तक के प्लेयर को एक तैयार कर सके, एक स्टूडेंट को ओलंपियाड खिलाने की तैयारी करा सके, ओलंपियाड में पेपर दिलाने की तैयारी करा सके। इससे हमारे बिहार की स्तर बहुत हाई होगा और इस तरह हमारे बिहार में अच्छे शिक्षक का निर्माण होगा, अच्छे शिक्षक का निर्माण होगा, उसके साथ साथ अच्छे स्टूडेंट आएँगे, गार्जियनों का अच्छा निर्माण होगा, जनसंख्या पे रोक लगेगी, अच्छे नियम और कानून लोग जानेंगे, गंदगी पे कमी आएगी, बिहार उज्जवल भविष्य की ओर तेज़ी से आगे की ओर प्रगति करता चला जाएगा, सबको विकास का रास्ता मिलेगा और सब सच्चे होंगे, सब कंपनियाँ बिहार की ओर तेज़ी से रुख करेंगी जब हम अपने बिहार की छवि को बहुत हाई रखेंगे तब। तो दोस्तों वीडियो को शेयर करिए कि ताकि हमारे मुख्यमंत्री तक, उप मुख्यमंत्री तक ये जल्द से जल्द वीडियो पहुँचे और इस पे कार्रवाई हो और अच्छे शिक्षकों का चयन हो और बिहार के उज्जवल भविष्य की आजकल लोग शिक्षक को बहुत हल्के में ले रहे हैं। BPSC TRE 2.0 या 1.0 की जो भर्ती प्रक्रिया है उसमें लड़ाई तो हम लोग लड़ रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई भी ऐसी ताकतवर पार्टी सामने नहीं आई, चाहे कोई सरकार सामने नहीं आ रहा है कि हम लोग का हेल्प कर सके, हम लोग की आवाज़ उठा सके। हम लोग गलत चीज़ की मांग नहीं कर रहे हैं। मांग यही है कि चार ऑप्शन बोल के पाँच ऑप्शन दिया गया, उसके बाद भाषा की वरीयता को ज़ीरो कर दिया गया। अगले एक सेंटर के सभी लड़के किस आधार पे मेरिट लिस्ट में आ सकते हैं। वन फ़ेज़ की मांग है हमारी कि भाई जो सीटें लड़के खाली करके चले गए, जो भर्ती लिया और वापस चले गए, जो सीटें खाली हैं अभी, उस स्थान पर नए लड़कों को जगह दिया जाए, ताकि जो हमारे शिक्षक हैं वो अपने जीवन को आगे बढ़ाते हुए हमारे बिहार के प्रगति को सोच सके। जब एक प्रगति को सोचेंगे, एक विचार को सोचेंगे, तब हमारे बिहार का विकास होगा। और आप ये मत भूलें कि शिक्षक केवल शिक्षक ही है। शिक्षक इतना बड़ा ताकत अपने अंदर रखता है कि वो चुनाव के नतीजों को भी बदल सकता है। अगर हर शिक्षक जिस दिन अपने बारे में ये जान गया कि मैं शिक्षा के अलावा सामाजिक कार्यों को भी करता हूँ, समाज से जुड़ता हूँ, शिक्षा के साथ साथ हमें सामाजिक कार्यों को भी करना पड़ता है, समाज से जुड़ना पड़ता है, क्योंकि हमारे यहाँ जो बच्चे पढ़ने आते हैं उनके गार्जियन हमसे जुड़ते हैं, गार्जियन से संबंधित उनके रिलेशन हमसे जुड़ते हैं और हम जिधर चाहेंगे वोट की दिशा उधर मोड़ भी सकते हैं। तो ये हर एक शिक्षक को अपनी ताकत के बारे में पता होना चाहिए और हर एक व्यक्ति को अपने चुनाव अधिकार, वोट का महत्व को पता होना चाहिए कि हमारा महत्व क्या है। अगर हम चाहें तो दिशा को बदल सकते हैं। तो जो भी हम किसी से रहम की भीख नहीं मांग रहे हैं, हम वही चीज़ मांग रहे हैं जो नियम कहता है, जो हमको संवैधानिक अधिकार मिला हुआ है, उसके तहत हम मांग कर रहे हैं कि हमको एक तो धोखाधड़ी का कानून लगेगा, दूसरा मानवता का अधिकार जो है उसका हनन हुआ है वो भी आपके ऊपर लगेगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। हम इतिहास बदलने की ताकत रखते हैं शिक्षक। कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो किसी न किसी शिक्षक से पढ़ के ही आज आगे बढ़ा है, तो वो भी हमारे बारे में समझ सकता है, चाहे वो एक न्यूज चैनल वाला हो, चाहे वर्तमान शिक्षक हो। हर शिक्षक का एक रूप जानता है, एक रोल जानता है। कोई भी शिक्षक आके दारू का प्रचार नहीं करता है, आके तंबाकू का प्रचार नहीं करता है, लेकिन अन्य सभी करते हैं। लेकिन शिक्षक क्यों नहीं करता है? शिक्षक की ही इतनी सम्मान क्यों है? क्यों इसलिए है ना कि शिक्षक हमेशा शिक्षक बन के जीवन को जीता है और हमेशा अच्छी शिक्षा देता है, अच्छा न्याय प्रक्रिया को सिखाता है। हमारे देश के संविधान को सिखाने का कार्य अगर कोई करता है तो शिक्षक करता है। और चाहे वो नया इतिहास हो, चाहे पुराना इतिहास हो, उनको भी बताने और जगाने का काम करता है तो शिक्षक करता है। तो शिक्षक का अधिकार समझा जाए, शिक्षक के बारे में समझा जाए, तो उसका दर्द कौन समझेगा? समझना तो सरकार को ही पड़ेगा। नहीं तो जिस दिन शिक्षक जग गए और जिस दिन उनको ये चीजों का एहसास होने लगा कि हमारे स्टूडेंटों के साथ साथ स्टूडेंट के गार्जियन जुड़ते हैं और उनके रिश्तेदार भी हमसे जुड़ते चले जाते हैं, तो हमारी एक आवाज पूरे चुनाव नतीजे को बदल सकती है। तो शिक्षकों को उनके अधिकार के बारे में जानना होगा, जगना होगा, सभी को एक साथ रहना होगा। जैसे अभी है, अभी हमको सिर्फ मांग यही है, फेज वन का जो पेपर हुआ है BPSC TRE 1.0 का, उसमें जो सीटें खाली हैं उन पे जो लड़के रह गए हैं उनको भर्ती लिया जाए, जो सीटें छोड़ के चले गए अदर स्टेट वाले, वहां पे भी जिनका मेरिट लिस्ट आता है उनको लिया जाए। और तीसरी बात, BPSC TRE 2.0 की जो भाषा की वरीयता थी, मान्य था कि नहीं भाषा में पास होना जरूरी है, तब आपका आगे की कॉपी जांची जाएगी, आपका विषय का कॉपी जांचा जाएगा। तो जो भाषा में फेल है उसको बाहर करिए, सीधा सा बात है। वो अगर बाहर होगा तो मेरिट लिस्ट बहुत तेजी से नीचे आएगा, और जब नीचे आएगा तो अच्छे युवा मिलेंगे जो भाषा में भी पास हैं, विषय में भी पास है, और वो अच्छा एजुकेशन दे सकते हैं। बीपीएससी का एक लेवल जो है ना बहुत हाई है। बीपीएससी में अपना एक सीट ले लेना बहुत बड़ी बात होगी, लेकिन अगर बीपीएससी इस आधार पे उतर जाएगी तब तो बीपीएससी की छवि धूमिल होगी। और मैं जानता हूं बीपीएससी अपने स्तर से अच्छा कार्य कर रही है, लेकिन इसमें जो अंदरूनी कुछ कर्मचारी हैं, जो अधिकारी हैं, वो गलत काम कर रहे हैं, तो उनको रोकने का काम हम नहीं ना कर सकते, सरकार कर सकती है, अध्यक्ष साहब कर सकते हैं। और जब सीधा अध्यक्ष साहब का ही बयान है, मैंने बार बार लोड कर रहा हूं, और अतुल प्रसाद साहब ने भी बोला कि विषय में पास होगा वही जो पहले भाषा में पास होगा। तो जो भाषा में ही जो पास नहीं है उसकी आगे की कॉपी जांच क्यों हो रही है और उसका रिजल्ट जारी क्यों हुआ? पहली चीज, जहां भाषा ही फेल हो गया तो उसको रिजल्ट ही मेरिट लिस्ट में ही नहीं आना था, उसकी कॉपी ही नहीं जांच होनी थी, तो उसकी कॉपी क्यों जांची गई और जांच के हम लोग के साथ धोखा क्यों दिया गया? दो तारीख से कोर्ट खुल रहा है, सभी लोग हाथ जोड़ के विनती है, अपने शिक्षा के पावर को समझिए, शिक्षक के पावर को समझिए, पहुंचिए पटना और जाके अपनी रीट दायर कर दीजिए।
रीट दायर करने का बाद पहला काम आपका यही रहेगा कि भर्ती प्रक्रिया में रोक लगा दी जाए, किसी को ज्वाइनिंग ना कराई जाए, नहीं तो ये लोग ज्वाइनिंग कर लेंगे, फिर ये भी केस रोकेंगे, फिर हम लोग लड़ते रहेंगे और सरकार मजा लेती रहेगी। इसलिए इनकी ज्वाइनिंग पर रोक लगना सबसे अधिक जरूरी है। अगर हमारी बात से सहमत है तो पहले इनकी जो भर्ती प्रक्रिया है उस पर रोक लगनी चाहिए, ज्वाइनिंग पर रोक लगनी चाहिए, उसके बाद जांच प्रक्रिया धीमे धीमे आगे बढ़े और दो से तीन माह के अंदर जब तक चुनाव नहीं हो रहा है उससे पहले रिजल्ट दोबारा जारी कर दिया जाए। नहीं तो आप लोग को क्या निर्णय लेना है ये भली बात आप लोग भी समझ रहे हैं और मैं क्या कहना चाह रहा हूं मेरी भाषा को भी समझ रहे हैं। अगर बिहार में इतने सीट और चाहे नई भर्ती प्रक्रियाओं का शुरुआत किसी ने किया, चाहे बीपीएससी हो, चाहे बिहार पुलिस हो, चाहे आपका बिहार पुलिस दरोगा हो, इतनी तगड़ी अगर कहीं किसी ने वैकेंसी ले आया है तो वो लालू प्रसाद यादव के दोनों बेटे लोग का देन है और लालू प्रसाद यादव जी का देन है कि ये भर्तियां प्रारंभ हुई। लेकिन इनको देखेगा कौन? आपकी इच्छा से या हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, पंजाब तक के लड़के आपके यहां आके पेपर दे रहे हैं, कितनी गर्व की बात है। लेकिन क्या है, जब ऐसे ही बार बार रूल चेंज करने की बात करेंगे तो उनके दिल में भी बिहार की छवि क्या होगी, धूमिली तो होगी, और वो जाके अपने यहां क्या कहेंगे। हमारे यहां से जो बिहार राज्य से अदर स्टेट में जाके नौकरी करते हैं उनके ऊपर इसका बुरा असर पड़ता है। हम एक शिक्षक हैं और शिक्षक का काम होता है अच्छी ज्ञान देना, अच्छे रास्तों को बताना, चाहे वो सरकार हो, क्योंकि वो भी कभी ना कभी स्टूडेंट रहे हैं और किसी ना किसी शिक्षक के रहे हैं। तो हमारा काम है जिन्होंने हमें धर्म सिखा गए उस धर्म का आगे प्रचार करना और जो उस धर्म से भटके उसको उस राह को दिखाना। तो मेरा काम है कि मैं आवाज उठाऊं और आप लोग को मेरी आवाज सुननी पड़ेगी, हर एक शिक्षक का दर्द समझना पड़ेगा, तब जाके बिहार विकास करेगा। दूसरा चीज, डोमिसाइल की बार बार बात हो रही है कि कोई उत्तर प्रदेश का भी निवासी है और कोई बिहार का भी निवासी है। अगर वो बिहार का निवासी है तो उसको बिहार की मान्यता दिया जाए। वो दोनों जगह का फायदा ले रहा है, यूपी में जा रहा था यूपी का दिखा रहा है, बिहार में आ रहा था बिहार का। जब आधार कार्ड को बार बार चेंज करना ही एक अनिवार्यता है तो आधार कार्ड की भर्ती में वैल्यू खत्म कर दिया जाए, क्योंकि निवास प्रमाण पत्र को मान्य जब रहेगा तो उसकी जांच होती है, उसकी पूरी प्रक्रिया होती है। आधार कार्ड अपने आप में स्वयं जांच है। तो जिस काम के लिए आधार कार्ड का इस्तेमाल होना चाहिए, गुनाह को रोकने के लिए इस्तेमाल होना चाहिए, उसके फिंगरप्रिंट लिए जाते हैं, आंखों की जो अपनी रोशनी होती है, जो किरणें होती हैं, जो सारी चीजें होती है, आंखों का उसमें लेंस का पूरा फोकस लिया जाता है, तो वो सब क्राइम में चेक किया जाता है। मैंने किसी का कपड़ा पकड़ा तो इसमें मेरा फिंगरप्रिंट आ गया, तो उसमें क्राइम में उसको इस्तेमाल किया जाए। इस तरह आधार की वैल्यू भर्ती में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि निवास प्रमाण पत्र ही एक साक्ष्य स्वयं में साक्ष्य है। या तो आधार कार्ड को रख लिया जाए या तो निवास प्रमाण पत्र को, दोनों जगह पे लड़के अपना पेमेंट भी पे, पे कर रहे हैं।
और फ़ायदा कुछ नहीं हो रहा है। तो देखिए, मैं चाहता हूँ कि BPSC TRE 1.0 में जो सीटें खाली हो रही हैं, उन सीटें पर नए युवाओं को रोज़गार दिया जाए और BPSC TRE 2.0 में इतनी बड़ी धांधली दिख रही है सामने, न्यूज़पेपर की कटिंगें भी हैं, तो उनके अनुसार मैं डाल रहा हूँ, इसको भी देख लिया जाए, ये रोल नंबर है और आप लोग भी इस रोल नंबर पे आवाज़ उठाइए। तो इस चीज़ पे विशेष ध्यान दिया जाए और भाषा अच्छा निर्माण होगा, जनसंख्या पे रोक लगेगी, अच्छे नियम और कानून लोग जानेंगे, गंदगी पे कमी आएगी, बिहार उज्जवल भविष्य की ओर तेज़ी से आगे की ओर प्रगति करता चला जाएगा, सबको विकास का रास्ता मिलेगा और सब सच्चे होंगे, सब कंपनियाँ बिहार की ओर तेज़ी से रुख करेंगी जब हम अपने बिहार की छवि को बहुत हाई रखेंगे तब। तो दोस्तों वीडियो को शेयर करिए कि ताकि हमारे मुख्यमंत्री तक, उप मुख्यमंत्री तक ये जल्द से जल्द वीडियो पहुँचे और इस पे कार्रवाई हो और अच्छे शिक्षकों का चयन हो और बिहार के उज्जवल भविष्य की रोशनी बन के ये शिक्षक सामने आए। जय हिंद।